हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों आज हम लोग देखेंगे क्लास ट्वेल्थ के बायोलॉजी के महत्वपूर्ण पार्ट नंबर सोलह। इससे जितने भी ऑब्जेक्टिव हमारे बोर्ड एग्जाम में अभी तक पूछे गए हैं उन सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को कवर करेंगे और इस वीडियो में बोर्ड मॉडल क्वेश्चंस भी शामिल किए गया है। तो इस वीडियो को अंत तक जोड़ देखेगा क्योंकि यह सेशन बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं बारी बारी से प्रश्न को। पर्यावरण के मुद्दे, invironmental issue. फर्स्ट नंबर प्रश्न के मुख्य वायु प्रदूषक कौन सा होता है? C O, carbon monoxide, C O two, carbon dioxide, N two night nitrogen और डी है गंधक सल्फर। तो मुख्य वायु प्रदूषक के रूप में क्या होता है? वह कार्बन डाइऑक्साइड होता है, यानी कि सी ओ टू होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर प्रश्न है कि सूर्य की रोशनी से पराबैंगनी विकिरण की प्रक्रिया होती है जिससे उत्पादित होती है C O, S O two, C O three और फ्लोराइड। तो इससे जो उत्पादित होती है वह ओ थ्री होती है, यानी कि ओजोन का सूत्र होता है ओ थ्री, यही ओ थ्री उत्पादित होती है पराबैंगनी विकिरण से, याद रखिएगा। अब प्रश्न है कि S O two sulphur dioxide का प्रदूषण नष्ट करता है, इनमें से कौन सा प्रदूषण नष्ट करता है? वह लाइकेन जो होता है प्रदूषण नष्ट करता है एस ओ टू का। और लाइकेन जो बना होता है कवक, कवक प्लस से शैवाल का मिश्रण लाइकेन कहलाता है, यानी कि ये लाइकेन कहलाएगा कवक और शैवाल का मिश्रण। तो एस ओ टू का प्रदूषण नष्ट जो करता है वह लाइकेन करता है, याद रखेगा। नेक्स्ट प्रश्न है, और ये, ये जो प्रश्न है बहुत ही महत्वपूर्ण है कि चिपको आंदोलन निम्न की सुरक्षा के लिए स्थापित किया गया, घास स्थल, जंगल, पहाड़ और नदी। तो चिपको आंदोलन यह जंगल की सुरक्षा के लिए स्थापित किया गया है, यानी चिपको आंदोलन कहने का अर्थ है उस समय क्या होता था चिपको आंदोलन में कि पेड़ों की बहुत सी कटाई होने लगती थी और, और लोग, लोगों ने पेड़ पकड़कर यानी कि चिप, चिपके रहते थे कि पेड़ को ना काटा जाए, तो उसी पर उसी समय चिपको आंदोलन हुआ था, यानी कि जंगल की कटाई को रोकने के लिए। नेक्स्ट प्रश्न है, भोपाल गैस त्रासदी गैस के रिसाव से कौन सा गैस रिसाव हुई थी? तो उसमें मिथाइल आइसोसाइनाइट रिसाव हुई थी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पी ए एन का मतलब है polyacrylonitrile, smog, S O two, sulphur dioxide. Bhopal gas त्रासदी में ये तो सभी को मालूम है कि मिथाइल आइसोसाइनाइट गैस का रिसाव हुआ था और बहुत ही क्षति पहुंची थी उस समय।
प्रश्न की क्लोरोफ्लोरोकार्बन सी एफ सी उत्तरदायी होता है, तो यह जो उत्तरदायी होता है ओजोन परत की क्षरण के लिए, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो ग्रीन हाउस गैस के रूप में एन टू नहीं होता है, नहीं तो सी एफ सी यानी कि carbon carbon chlorofluorocarbons, C H four methane, C O two carbon dioxide, और ये जो सी एच फोर है ये इसे गोबर गैस के रूप में भी जानते हैं और इसे पंख गैस के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न कि मानव साधारणतया ध्वनि तीव्रता सहन कर सकता है, तो मा-, मानव जो यानी कि मनुष्य जो तो होता है वह अधिकतम तीव्रता 150 से 140 डेसिबल तीव्रता सहन कर सकता है, यानी 140 से 150 डेसिबल, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को मना-, मनाया जाता है, सभी को मालूम होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, बार बार पूछा जाता है पर्यावरण दिवस, और इस साल भी आया था। बढ़ी हुई त्वचा कैंसर एवं उच्च परिवर्तन दर का कारण है, तो बढ़ी हुई त्वचा के कैंसर जो होता है एवं उच्च परिवर्तन यह होता है ओजोन क्षरण से, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मिनी माता रोग होता है, तो मिनी माता रोग यह मिथाइल मरकनी द्वारा होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर, आंसर हो जाएगा। किसी भी क्वेश्चन में डाउट होगा तो आप एक बार डाउट जरूर क्लियर कर लीजिएगा कमेंट के माध्यम से। और प्रश्न है कि भारत में मीथेन का प्रमुख स्रोत क्या है? गन्ना की खेती, धान की खेती, गेहूं की खेत और बागान। तो प्रमुख जो मीथेन का स्रोत है वह धान की खेती होता है। गोल्डन राइस में याद रखिएगा, गोल्डन राइस में मीथेन पाया जाता है, गोल्डन राइस में याद रखिएगा मीथेन। तो मीथेन का प्रमुख स्रोत धान की खेत है। सबसे बड़ा ओजोन छिद्र किसके ऊपर है? तो अंटार्कटिका के ऊपर है सबसे बड़ा ओजोन छिद्र, याद रखिएगा। और प्रश्न है कि W H O World Health Organization के द्वारा ध्वनि प्रदूषण का कौन सा मानक सही है? 20 से 30 डेसिबल, 75 डेसिबल, 45 डेसिबल, 90 डेसिबल। तो डब्ल्यू एच ओ के द्वारा ध्वनि प्रदूषण के लिए वह 45 डेसिबल ही मानक सही है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न कि निम्नलिखित में कौन सा बायोगैस है? C O two, C H four, N two, N two O. तो बायोगैस जो होता है वह सी एच फोर होता है। बायोगैस का प्रमुख उदाहरण मीथेन ही होता है, याद रखिएगा। अखबार के कागज में कौन सा विषैला पदार्थ होता है? कैडमियम तो होता नहीं है, एम जी मैग्नीशियम और ये होता ही नहीं है, यानी कि पी डी होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि एसओ टू प्रदूषण में प्रभावित होता है माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, ई आर, गोल्जी का है। तो माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका के पावर हाउस कहा जाता है, याद रखेगा। यहाँ पे पूछा है एसओ टू प्रदूषण से प्रभावित होता है तो वह क्लोरोप्लास्ट होता है। तो क्लोरोप्लास्ट हरे पत्तों में पाया जाता है और क्लोरोफिल के कारण ही हरा पत्ता होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न कि ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो ओजोन दिवस यह पाँच सितंबर को मनाया जाता है, याद रखिएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न कि ताजमहल की सुंदरता को नष्ट कर रहा है तो वह वायु प्रदूषण है, यानी कि अम्लीय वर्षा के कारण ओजोन जो ताजमहल की सुंदरता है वह नष्ट होते जा रहा है, यानी कि वायु प्रदूषण के कारण, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है कि ओजोन परत ढाका रहता है तो ओजोन परत यह ढाका रहता है समताप मंडल में, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा द्वितीय प्रदूषक है? Sulphur dioxide, carbon dioxide, polyacrylonitrile, aerosol. तो द्वितीयक प्रदूषक के रूप में पॉलीएक्रोनाइट्राइल होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा पी ए एन। प्रश्न है ग्रीन हाउस प्रभाव का मुख्य कारक क्या है? तो ये यह एक बार और देख चुके थे, तो इसका मुख्य कारक है C O two carbon dioxide, याद रखेगा। नेक्स्ट प्रश्न है घरों में हानिकारक विकिरण के मुख्य स्रोत क्या होता है? ट्यूबलाइट, रंगीन टीवी, चूल्हा, हीटर। तो घरों में हानिकारक विकिरण जो होता है उसका मुख्य स्रोत होता है ट्यूबलाइट, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। समताप मंडल में वी क्यू यानी कि विकिरण अवशोषित करता है, तो समताप मंडल में जो विकिरण अवशोषित करता है ओ थ्री, यानी कि ओजोन का सूत्र होता है ओ थ्री, याद रखिएगा। और ओजोन दिवस पाँच सितंबर को मनाया जाता है, ये भी याद रखिएगा। जेट प्लेन निकास में मुख्य प्रदूषक क्या होता है? तो फ्लोरोकार्बन होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्लोरोकार्बन।
और यहाँ पे प्रश्न है कि अम्लीय वर्षा का मुख्य कारण क्या होता है? एनओ टू तथा एनओ थ्री का मिश्रण, एनओ टू तथा एसओ टू का मिश्रण, सीओ तथा सीओ टू का मिश्रण और सीओ टू तथा एनओ टू का मिश्रण। तो इसका अम्लीय वर्षा का मुख्य कारण होता है एनओ टू तथा एसओ टू का मिश्रण। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मुंबई और कोलकाता के शहरों में मुख्य प्रदूषक क्या होता है? CO comma SO two ozone hydro hydrocarbon गर्म वायु और डी है शैवालों के बीजाणु। तो मुंबई और कोलकाता के शहरों में मुख्य प्रदूषक के रूप में होता है सीओ और एसओ टू, यानी कि कार्बन मोनोऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड। यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, सीओ तथा एसओ टू। नेक्स्ट ना प्रश्न है कि क्योटो प्रोटोकॉल संबंधित होता है। तो क्योटो प्रोटोकॉल या जो मुख्य संबंधित होता है हरित गृह प्रभाव के, सॉरी यानी कि क्योटो प्रोटोकॉल यह संबंधित होता है ओजोन क्षय से, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। और प्रश्न है कि फ्लोराइड की सांद्रता वायुमंडल में बढ़ने से होता है। तो फ्लोराइड की सांद्रता वायुमंडल में जब बढ़ती है तो उससे क्या होता है? फ्लोरोसिस भी होता है, निक्रोसिस भी होता है और फ्लो फ्लोरोसिस भी, यानी कि क्लोरोसिस, नेक्रोसिस, फ्लोरोसिस, यानी कि डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से सभी फ्लोराइड की सांद्रता वायुमंडल में बढ़ने से होता है, यानी कि डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखेगा। और प्रश्न है, ये भी प्रश्न दो से तीन बार पूछा जा चुका है, सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है, तो इन प्रश्नों को आप लोग एक से दो बार देख लेते हैं, यानी कि इस वीडियो को, तो आपको याद हो जाएगा। प्रश्न की ओजोन परत में छिद्र के लिए कौन सा देश सर्वाधिक उत्तरदायी है, यानी कि सबसे अधिक कहाँ पर वायु प्रदूषण पाया जाता है, यानी कि वायु प्रदूषण के कारण ही ओजोन परत का क्षय होने लगता है। तो इसके लिए यूएसए जिम्मेवार है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस चैनल से नए जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।